इस वीडियो में मैं आपको बताने वालों फ्रेंड्स की अगर आपके पास है वन प्लस कम हुआ है और उसमें आपको क्या हो रहा है कि जो आपका स्क्रिन लॉक रहता है तब जो आप फिंगर को उपर से नीचे की और डाउन करते हैं तो यहां पर आपका नोटिफिकेशन बा को दबा कर all के option पर जरूर क्लिक करिए चलिए शुरू करते हैं इसके लिए आपको जाना है वन प्लस मॉइल फोन के setting में setting में आकर नीचे आना होगा नीचे आने पर आपको एक option मिल जाता है notification and status bar का इस पर click करिए इसमें आपको यहां option मिल जाता है swipe down on lock screen to view notification drawer का यह setting आपक करके इसको on कर देना है उसके बाद जब भी आपका भी notification बार को नीचे लाएंगे screen lock रहने पर तो आज आ जाएगा फिर जो है कोई भी problem नहीं होगा इस तरह के से आप notification बार screen lock रहने पर नहीं दिखने या आने के problem को ठीक कर शकते हैं वीडियो पशंद आया है like करके channel subscribe करीगा